शहीदों के सम्मान में विराट कोहली ने लिया बड़ा फैसला जम्मू कश्मीर के पुलवामा में केंदिये रिजर्व पुलिस बलसी आठ पीएफ के 40 शहीद हुए जवानों पर टीम इंडिया के कप्तान विराट कोहली भी सदमे में है पूरा देश इस घटना से शौक में डूबा हुआ है ऐसे में विराट कोहली ने एक बड़ा फैसला लिया है विराट कोहली ने एक बड़ा फैसला लेते हुए उनकी फाउंडेशन द्वारा दिये जाने वाले इंडियन स्पोर्ट्स ओनर पुरसकारों को रद कर दिया है अब ये पुरसकार बाद में दिये जाएंगे बता दें कि ये है पुरसकार शनिवार सोला अत्फरवरी को दिये जाने थे विराट कोहली ने एक फैसला सी आरप जवानों की शहादत का समान करते हुए लिया है उन्होंने टिवर्टर पर इस बात की जानकारी दी है उन्होंने RPSG Sports Honor इवेंट को रद करने की घोशना की है उन्होंने टिवर्टर पर लिखा दुख के इन पलों में हमने इस इवेंट को रद कर दिया है यही वेंटाज होना था इस से पहले विराट ने इस हमले की निंदा करते हुए लिखा थी सुरक्षा कर्मियों पर हुए इस निहायत घ्रनित हमले से वेंग सदमे में है इस हमले की खबर सुनकर मुझे गहरा दुख हुआ है मैं घायल सैनिकों के जल्दी स्वस्थ होने की काम ना करता हूँ बतादे की विरेंद्र सहवाग, रोहिद शर्मा, वीवियस लक्षमन, शिखरदवन, सुरेश रैना, मुहमद कैप और अन्य खेल जगत की हस्तियों ने टिवटर पर इस हमले की निंदा की और शहीदों के परिवार के प्रती अपनी सनवेद नाई प्रकट की है